हेलो गाइज गुड़ाफटरन तो कैसे आप लोग मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ और आज में एक इंपोर्टेंट टॉपिक में वीडियो बनाने वाला हूँ जैसिक आप लोग को पता हिए मैं यूके में रहता हूँ और यूके यूके की जॉप्स की और यहां पर आने जान है जो फर्स्ट आप उतरती आपके जाथ क्या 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 फ्रॉड हो सकता है और फ्रॉड से कैसे बचना है उसके मैं दो तिन नुक से बताऊंगा और मैं कोशिश करूंगा कि आप आपको यह वाला फ्रॉड फेस करना ना पड़े क्योंकि मेरा पर्सनल एक्स्पिरियंस से म आपको पता है आप एक नया कंट्री में आ रहे हो शकल दिखके बता देता है उनका रोज का काम है कि नया बंदा इसको वह आपको टेक्सी मीटर से ले जाएगा थोड़ा घूमा के ले जाएगा पैसे जादा लगेगा तो टेक्सी वाले से बचने का दो तरीके एक तो आप कर लो यहां आती उसके लिए आपको कंट्री चेंज करना पड़ेगा आपके फोन में यहां यूके लेंड होती है आप यूके डाल दो उबर की अप में फिर आप टेक्सी बुक करके जा सकते हो दूसरा है कि बहुत सरे बस है डारेक कनेक्टेड है और मेट्रो ट्रेइन भी सह साँथ लंदन को कपर करता है तो यह आरपोट से लेकर वहां की तरह आता है तो आप यह ऊचल्जावे वाते हैं ए और यहे तो आफ कोई प 그park च一 लैंँडी डिली लाइन डायरेक्ट सेंटर लंडन में जाता है तो आप वह भी ले सकते हो और और नहीं तो आपका कोई फ्रेंड वगर यहां पर तो उसको बोल दो कि गुमा के लिए ले जाएगा तो यह एक फ्रोड होता है यह एरपोर्ट में लेंड होते इससे बचना दूसरा है कि आपको पैसा चेंज एरपोर्ट में मत करना यह पूई भी एटियम में किसी बंदे से पैसा चेंज आप इंडिया से करके ले आना मतलब इंडियन रुपीस को जो पाउन में इंडिया से कनवर्ट करके लिए आना और रेजिस्टर मतलब पूरा पक्के वाले बंदे से कराना यहां पर मत करना बहुत ज्यादा रीट लेते हो लोग और फाल तुके नक्रे करते हैं ठीक है और तीसरा है कि आप जब घर बगरा ऑनलाइन बुक करने ही एडिया से कोशिश करते हो या यहां करिसे काशू और यह फ्रोड से आप बच सकते हो एजी ली थोड़ा से चोकरना रहना परता है और अच्छे से देखना थोड़ा सा और ऐसे बीएप करना कि आप पहले भी आ चुके हो यहां पर ऐसे लगने मत देना बाहर उतरते कि आप पहली बार आ रहे हो जो लोग ट्रेवल करते हैं उन